असलाम वालेकुम प्यारे बच्चों बच्चों हम अक्सर देखते हैं कि हमारे अत्राफ में बहुत सारे लोग अलग-अलग काम करते हैं जैसे कोई मजदूर होता है, वजन उठाता है, चपल सीने वाला मोची वो चपले दुरुस्त करता है बढ़ई अलग-लग लखडी के सामान बनाता है, हलवाई अच्छी अच्छी मिठाईयां तैयार करता है, सबजी फरोश सबजियां बेचता है और लोहार लोहे से अलग-अलग किसम की चीजे बनाता है, हजाम बाल काटता है, और किसान जो है खेती के काम करता है मलाह लोगों को नदी में एक जगा से दूसरी जगा जाने में मदद करता है और कुमहार मिट्टी के अलग-अलग बरतन बनाता है तो बच्चों आप सोचते होंगे कि ये सारे लोग इतने महनत के काम क्यूं करते ही तो इसका जवाब ये है कि रोजी कमाने के लिए पैसा कमाने के लिए इसी तरह एक और काम है बच्चे समालना मुक्तलिफ आउरतें बच्चों की परवरिश करती हैं देख भाल करती हैं और उन बच्चों को समालती है हमारे अत्राफ में हमें पालना घर नजर आता है जहां बच्चे समाले जाते हैं तो बच्चों आज हम भी एक ऐसी औरत के बारे में सबक पढ़ने वाले हैं जो दाया थी यानि बच्चे समाला करती थी तो चलिए हम सबक शुरू करते हैं हमारे सबक का उन्वान है हजरत हलीमा रजी अल्हा नहां जो हमारे नभी हजरत मुहम्मद صلی اللہ علیہ وسلم की दाया थी जिनोंने आप صلی اللہ علیہ وسلم को संभाला, उनकी देखभाल की उन्हें दूद पिलाया और उनकी परवर्श की तो चलिए बच्चों हम उनके बारे में ज्यादा मालूमात हसिल करते हैं आईए हम सबक शिरू करते हैं हमारे सबक का उन्वान है हजरत हलीमा रजी अल्हा नहां